हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का नाइस कंप्यूटर के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय की सेमेस्टर परीक्षाएं बीए, बीएससी, बीकॉम और एमए, एमएससी, एमकॉम की परीक्षाएं जो हैं वो इकतीस पाँच दो हज़ार चौबीस से शुरू हो रही हैं और परीक्षाओं का कार्यक्रम भी जारी कर दिया गया है। आप लोगों ने अपना परीक्षा कार्यक्रम देख भी लिया होगा। अगर आपने परीक्षा कार्यक्रम अभी तक नहीं देखा है तो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया की ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर के आप एग्जामिनेशन स्कीम में अपना परीक्षा कार्यक्रम आप देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि परीक्षा से पहले आपका admit card जारी होता है और admit card आप कैसे अपना डाउनलोड कर पाएंगे, admit card के लिए अपडेट भी आ चुका है और आप कैसे अपना admit card निकालेंगे। आज हम इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप जानेंगे कि आप अपना admit card किस प्रकार से निकाल पाएंगे, कौन सी डिटेल्स में भरनी होती हैं। तो वीडियो में आप अंत तक बने रहिएगा, संपूर्ण जानकारी आपको मिलने वाली है। अगर चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, दोस्तों में शेयर करें ताकि हर वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक सरलतापूर्वक पहुंचता रहे। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय की, आपको अगर स्कीम डाउनलोड करना है तो ऑनलाइन पे आने के बाद में यहाँ पे ऑल एग्जामिनेशन स्कीम पर जाना है और इस पर जैसे आप क्लिक करते हैं तो स्कीम यहाँ से शो कर जाएगी और अपनी स्कीम को आप डाउनलोड कर पाएंगे। यहाँ पर राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत आवासीय परिसर एवं महाविद्यालयों में संचालित पाठ्यक्रमों की स्नातक स्तर पर द्वितीय, चतुर्थ एवं षष्ठम सेमेस्टर, परास्नातक स्तर पर द्वितीय एवं चतुर्थ सेमेस्टर 2023-24 की परीक्षा हेतु परीक्षा कार्यक्रम के संबंध में सूचना यहाँ पर दी गई है। admit card के लिए इसकी दूसरी वेबसाइट जो है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया की rmlauexam dot C O dot in, जो भी परीक्षा फॉर्म होते हैं आप यहीं से भरते हैं और admit card भी आपको यहीं से प्राप्त होते हैं। तो admit card जो आपके डाउनलोड करने हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म लिखा हुआ है। इसी में देखेंगे तो सबसे ऊपर नोटिस आ रहा है कि download admit card N E P U G B A B S C B com. इस पर जैसे आप क्लिक करते हैं तो इसका नेक्स्ट स्टेप खुल करके आता है। यहाँ पर लिखा है dear candidate registration on Viksit Bharat portal is mandatory for everyone, so please register yourself first to download the admit card. ये कह रहा है कि यहाँ पर आपको विकसित भारत पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है। अगर आप कर चुके हैं तो यहाँ पर स्किप लिखा हुआ है you are already registered, इस पर क्लिक कर देंगे और फिर यहाँ से मांग रहा है फॉर्म नंबर और कैंडिडेट का डेट ऑफ बर्थ। जब आपने परीक्षा फॉर्म भरा है तो आपके परीक्षा फॉर्म में दिया गया है फॉर्म नंबर और यहाँ पर जो डेट ऑफ बर्थ आपकी पता ही होगी आपको। यहाँ पर देखेंगे सबसे ऊपर जो फॉर्म आपका है कि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय अयोध्या के लिए यहाँ पर बताया गया कि एग्जामिनेशन फॉर्म 2024। इसी में आप देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है फॉर्म नंबर, फॉर्म नंबर किनारे दिया गया है। इस फॉर्म नंबर को आप नोट डाउन कर लें और उसके बाद में डेट ऑफ बर्थ, इन दोनों चीज़ों को लाना है और यहाँ पर आपको फिल करना है, जैसा कि फॉर्म नंबर में और डेट ऑफ बर्थ में इसे हम भरेंगे।
जैसे ही हम फॉर्म नंबर और डेट ऑफ बर्थ को फिल करेंगे और डाउनलोड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर ध्यान देना है आपको, जो डेट ऑफ बर्थ भरनी है तो उसका यहाँ फॉर्मेट दिया गया है। जैसे यहाँ पर लिखा है पच्चीस सात दो हज़ार अट्ठारह, तो आपको डेट लिखना है, उसके बाद में स्लैश लगाना है, फिर यहाँ पर जो है आपको मंथ भरना है और वर्ष भरना है। इस प्रकार का फॉर्मेट दिया गया है। यहाँ पर लिखा है डेट ऑफ बर्थ एग्जाम्पल लिखा है। जब आप इसी तरीके से भरेंगे तभी डाउनलोड होगा, अन्यथा जो है डाउनलोड नहीं होगा। हम डाउनलोड admit card पर क्लिक करते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड admit card पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर लिख करके आ रहा है कि input details are incorrect, form or form is not verified by college. तो इसमें जो लिखा है कि आपके द्वारा भरी गई जो जानकारियां वो गलत हैं, अथवा जो है इसमें फॉर्म जो भरा गया उसको कॉलेज द्वारा वेरीफाई नहीं किया गया है। तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, आपका फॉर्म भी वेरीफाई है, आपने सही डिटेल्स भी भरी है, लेकिन अभी यूनिवर्सिटी के द्वारा admit card को पूरी तरीके से जारी नहीं किया गया है, वेबसाइट पर अपलोड नहीं किया गया है। इसका लिंक तो प्रोवाइड करा दिया गया है कि आप वेबसाइट से जाकर के अपना admit card download करें, लेकिन अभी जो है admit card इस पर अपलोड नहीं किए गए हैं, इसीलिए ये समस्याएं आ रही हैं। ये समस्याएं सभी स्टूडेंट को देखने को मिल रही हैं, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। आपका admit card आएगा जल्द ही, वेबसाइट पर जैसे अपलोड होता है संपूर्ण जानकारी आपको इसमें मिल जाएंगी। तो ये था आज का वीडियो। आशा करते वीडियो आपको पसंद आया होगा दोस्तों। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।